About India channel में मैं अनिल केशरी आपका स्वागत करता हूं। About India Channel का वास्तविक उद्देश्य भारत की सांस्कृतिक धरोहर और भारत की संस्कृति के बारे में युवा वर्ग को परिचय कराना है। और इसमें हम लोग कई सीरीज जो है वह लेके चल रहे हैं, कई जो है वह टॉपिक्स के अंतर्गत। जो प्रेजेंट टॉपिक है यह जो है भारत की परंपरा, जीवन एवं मूल्य के संदर्भ में है और यह जो है हमारा सीरीज टू है। इस सीरीज टू में हम लोग व्याख्यायित करने जा रहे हैं भारत की जो है वह एक परंपरा जो शिव परिवार में दिखती है, यानी शिव फैमिली। शिव फैमिली से हम लोग सब लोग परिचय हैं, लेकिन शिव फैमिली में जो परंपरा है उसके पीछे क्या दर्शन है, क्यों शिव फैमिली जो है वह बनाई गई, क्यों नहीं किसी जो है वह विष्णु फैमिली को देखते हैं, क्यों नहीं जो है वह हम किसी अन्य फैमिली को जो है वह देखते हैं, ये शिव परिवार ही क्यों देखते हैं। सोचने का विचार है ना कि हम लोग कोई अन्य देवताओं के किसी फैमिली, इंद्र की फैमिली देवताओं के राजा हैं, इंद्र की फैमिली नहीं देखते हैं, लेकिन शिव फैमिली देखते हैं। तो एक विचार करने का विषय है कि आखिर शिव फैमिली ही क्यों। आइए हम लोग जो है वह शिव फैमिली जो है वह को देखने का प्रयास करें, शिव फैमिली के तत्वों को देखने का प्रयास करें। तो आइए देखते हैं हम लोग। देखिए, किसी भी मंदिर में हम लोग जाते हैं तो यह एक सामान्य सा जो है वह दृश्य है, जिसमें हम लोग अगर इन इस दृश्य को जो है वह गौर करके देखें तो देखिए भगवान शिव जो है और उनके साथ परिवार। परिवार का मतलब जो है वह क्या होता है, तो माँ पार्वती, नंदी, इसके बाद कार्तिकेय, भगवान कार्तिकेय और जो है भगवान गणेश। इसी को हम लोग शिव परिवार कहते हैं। शिव परिवार में हम लोग जो है वह इसको देखते हैं। हम जो इस धर्म में आस्था रखने वाले लोग हैं वहाँ जाते हैं, जल चढ़ाते हैं, दूध चढ़ाते हैं, शहद चढ़ाते हैं और चढ़ाकर चले आते हैं। लेकिन शिव परिवार को आप कभी गौर से देखिए, शिव परिवार के तत्वों को गौर से देखिए, और जब शिव परिवार को गौर से देखिए और उसके तत्वों को गौर से देखिए तो आपको उसके पीछे एक दर्शन छुपा हुआ मिलेगा और वही दर्शन हम लोगों के लिए काम का है। दरअसल जल चढ़ाना काम का नहीं है, उससे ज़्यादा बड़ा काम है जो उसके पीछे दर्शन छिपा हुआ है, उस दर्शन को देखिए। आइए हम लोग जो है वह इसी शिव परिवार के एक दूसरे चित्र को जो है वह देखने का प्रयास करते हैं। शिव परिवार का एक चित्र है और शिव परिवार के चित्र में जो है वह देखिए, शिव परिवार में जो तत्व हैं वह केवल जो है वह भगवान शिव और माँ पार्वती, कार्तिकेय और गणेश ही नहीं है, बल्कि शिव परिवार के अंदर जो है वो सबके वाहन भी आते हैं। यानी सभी जो है वह हम लोग जैसा कि जानते हैं सभी देवी देवताओं को एक व्हीकल या वाहन जो है वह दिए गए हैं, वाहन के साथ जोड़ा गया है संबंध जो है, और वो कोई ना कोई जो है वह जीव है, उन जीवों के साथ संबंध जोड़ा गया है, उसको भी जो है वह शिव परिवार का अंग माना जाता है। तो इसका मतलब है शिव परिवार का अंग, अंग है, जैसे ये वाहन है शेर, और यह वाहन किसका अंग है? माँ पार्वती का।
और ये नंदी, नंदी जो है वह किसका जो है वह वाहन है? तो भगवान शिव का। ठीक है, अब आइए गौर करके देखिए, हम लोग अगर इसको हम लोग वाहन ना माने, एक जीव माने और इकोसिस्टम की बात करें, पर्यावरण में एक फूड वेब की संकल्पना है, फूड वेब की संकल्पना है और फूड वेब में जो है वह क्या है कि मांसाहारी जीवों का भोजन शाकाहारी जीव है, मांसाहारी भोजन, मांसाहारी जीवों का भोजन शाकाहारी जीव है। अब गौर करके देखिए, इसका मतलब है शेर एक मांसाहारी जीव है और उसका भोजन एक शाकाहारी जीव जो एक बैल के रूप में भी एक समझा जा सकता है, यानी नंदी जो है वह क्या है, एक बैल के रूप में, और बैल के रूप में हम समझ सकते हैं। इसका मतलब है, ठीक है, शेर का भोजन और भी तत्व होते हैं, लेकिन बैल भी एक भोजन, फूड वेब में बैल भी आता है। ठीक, तो इसका मतलब है कि एक शेर है, शेर का भोजन जो है वह क्या है, बैल है। ठीक, इसके बाद जो है आप अगर इसी शिव परिवार को और जो है वह एक दूसरे इमेज में मैं देखने, देखना चाह-, चाहता हूं, आप गौर करके देखिए कि ये कार्तिकेय हैं और कार्तिकेय का वाहन जो है वह क्या है, मोर। और मोर और शिव के, भगवान शिव के गले में जो है वह क्या है, तो एक नाग। और मोर का भोजन जो है वह क्या है, तो एक सर्प होता है, यानी मोर जो है वो सर्प होता है, तो ये मोर का भोजन सर्प है। अब देखिए यहाँ सर्प है और भगवान गणेश, भगवान गणेश का जो भोजन है, भगवान वाहन है, वो वाहन क्या है, तो चूहा। अब गौर करके देखिए, इस नाग का भोजन क्या है, तो ये चूहा, नाग का भोजन चूहा। अब ऐसे ही वाहनों के साथ क्यों सुसज्जित किया गया, ऐसे ही वाहनों के साथ क्यों सुसज्जित किया गया? यानी शेर का भोजन जो है वह बैल, नंदी, या फिर जो है मोर, मोर का भोजन जो है वह नाग, और नाग, नाग का भोजन जो है वह चूहा, ऐसे ही भोजन के साथ क्यों सुसज्जित किया गया? तो दरअसल आप विश्व में आप तमाम संघर्षों को गौर करके देखिए, विश्व में कोई जाति का संघर्ष है, कहीं जो है वह, अ, लिंग का संघर्ष है, कहीं धर्म का संघर्ष है, कहीं जो है, अ, किसी मुद्दे पर जो है वह संघर्ष है, कहीं जो है वह, अ, दो देशों के बीच संघर्ष है। लेकिन इन तमाम संघर्षों के बावजूद भी अगर विश्व के संघर्षों को गौर करके देखिए तो सबसे बड़ा जो संघर्ष है वह संघर्ष होता है भोजन का संघर्ष। और भोजन का संघर्ष एक भूखा पेट समझ सकता है, तो भोजन का संघर्ष सबसे बड़ा संघर्ष होता है। तो अगर भोजन का संघर्ष सबसे बड़ा संघर्ष है, उसके बावजूद भी ये तमाम जो है वह भोजन के संघर्ष से ऊपर उठकर, भोजन के संघर्षों से ऊपर उठकर, जो एक दूसरे का ग्रास्य है, एक दूसरे का भोजन है, उन संघर्षों से ऊपर उठकर पूरा शिव परिवार एक साथ रहता है।
इसका मतलब है कि शिव परिवार में शेर और नंदी एक साथ रहते हैं जबकि भोजन का संघर्ष है। इसमें मोर और नाग एक साथ रहते हैं जबकि भोजन का संघर्ष है, और नाग और मूषक या चूहा वह एक साथ रहता है जबकि भोजन का संघर्ष है। इन भोजन का संघर्ष के बावजूद भी ये सब एक साथ जो है वह रहते हैं। ये अपने आप में अद्भुत जो है वह बात है। इतना ही नहीं है, शिव परिवार के और भी तत्वों को गौर करके देखिए, शिव परिवार के और तत्वों को गौर करके देखिए, जैसे माँ पार्वती हैं। माँ पार्वती को जो आ, हम लोग जानते हैं, यह जो है एक प्रजाति के रूप में आर्य प्रजाति से जोड़कर देखा जाता है, जबकि भगवान शिव को अनार्य प्रजाति से जोड़कर देखा जाता है। और देखिए क्या है, ये आर्य और अनार्य प्रजातियों का भेद है, फिर भी जो है वो दोनों पति पत्नी के रूप में साथ हैं। इसके बाद माँ पार्वती का जो रंग है, कलर, कलर वह श्वेत वर्ण का है, लेकिन भगवान शिव को आपने श्वेत वर्ण में कभी नहीं देखा होगा, वह श्याम वर्ण के हैं। तो वह श्याम वर्ण के हैं, तो यहाँ पर देखिए रंग का भेद है, यानी एक श्वेत वर्णी और एक श्याम वर्णी, और फिर भी पति पत्नी के रूप में साथ हैं। इसके बाद माँ पार्वती, माँ पार्वती के बारे में हमें जो है वह जानकारी जो मिलती है वह क्या है कि वो राजकुमारी थी, राजकुमारी थी। और भगवान शिव जो है वह क्या है, तो एक योगी, एक योगी, यानी यहाँ पर अर्थ का भी अंतर है, अर्थ यानी इकोनॉमी, अर्थ का भी अंतर है। एक कोई बहुत बड़ा अमीर घराने की जो है वह पुत्री और एक जो है वह योगी जिसके पास कुछ भी नहीं है, पहनने को वस्त्र तक नहीं है, इसलिए वो बाघ का छाला पहने हुए हैं और फिर भी पति पत्नी के रूप में साथ हैं। इसका मतलब है शिव परिवार जो है वो मात्र केवल जल चढ़ाने की बात नहीं है। वास्तव में शिव परिवार को देखना, शिव परिवार को महसूस करना, शिव परिवार के पीछे छिपे दर्शन, तो ये शिव परिवार क्या हमें दर्शन देता है कि तमाम भोजन के संघर्षों के बाद यह शिव परिवार एक साथ रह सकता है, तमाम प्रजातियों के संघर्ष के बाद भी शिव परिवार एक रह सकता है, तमाम रंग भेद के संघर्ष के बाद भी शिव परिवार एक रह सकता है, तमाम जो है वह अर्थ भेद यानी इकोनॉमी के भेद के बाद भी शिव परिवार एक रह सकता है। और जब शिव परिवार एक रह सकता है तो हमें केवल जल नहीं चढ़ाना है, बल्कि वास्तव में शिव परिवार के पीछे छिपे जो दर्शन है उस दर्शन को महसूस करना है, उस दर्शन को आत्मसात करना है और उस दर्शन को आत्मसात करके इस समाज के लिए उपयोगी जो है वह बनाना है। तभी यह जो है वास्तव में शिव पर, परिवार पर जल चढ़ाना सार्थक कदम हो सकता है। धन्यवाद। Thank you.